नमस्ते, मैं Dr sapna bundiwal, स्त्री रोग विशेषज्ञ। आज इस वीडियो के माध्यम से हम constipation in pregnancy या कब्जियत pregnancy में क्यों होती है और उसको ठीक करने के लिए हम क्या-क्या उपाय कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि pregnancy में constipation या बदहज़मी या इंडाइजेशन या acidity का होना बहुत ही कॉमन और नॉर्मल चीज़ है। क्यों होती है? होने का कारण है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। pregnancy में जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रहता है उससे हमारी आंतों का मूवमेंट यानी गति कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा डाइजेशन डिले होता है, धीरे धीरे डाइजेस्ट होता है, खाना ज़्यादा समय तक पेट में रहता है, तो उसकी वजह से हमें constipation होता है और उसी की वजह से हमारा खाना ऊपर आता है और हमें acidity, डकार, सीने में जलन, ये सब होता है। अब ये तो बहुत ही कॉमन और नॉर्मल चीज़ है, ज़्यादातर पेशेंट को 50 to 60% patients को जनरली ये प्रॉब्लम रहती है। अब इसे हम किस तरह से हम अपना दिनचर्या में रहें या क्या खाएं, क्या करें जिसकी वजह से ये समस्या कम हो और हमें कम दवाइयाँ लेकर हमारी pregnancy आसानी से निकल सके। तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, अगर आप constipation नहीं चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारी डाइट। डाइट में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है फाइब्रस डाइट। फाइब्रस डाइट हमें pregnancy के समय खाने के साथ ज़रूर शामिल करना है और फाइब्रस डाइट का बहुत अच्छा सोर्स है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, इनमें फाइबर बहुत होता है। इसके साथ साथ हमें अंकुरित अनाज हुआ या फली वाली जो सब्जियां होती हैं, फाइबर्स का अच्छा स्रोत होता है, तो हमें वो अपनी डाइट में शामिल करना है। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात होती है हमारा, अगर हम नॉनवेज भी खाते हैं, अगर हम नॉन वेजिटेरियन हैं तो इन that case also अगर आप डाइट ले रहे हैं नॉनवेज डाइट, तो उसके साथ में आपको फाइब्रस डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। खाने के साथ सलाद लेना इक्वली इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो भी फाइबर का बहुत अच्छा स्रोत होती है। दूसरी चीज़ है दही। दही प्री प्रोबायोटिक का काम करता है, तो वो भी आपके constipation को रिलीव करने में, इंडाइजेशन को ठीक करने में मदद करेगा। तो इस तरह से हमको अपनी डाइट का ध्यान रखना है। दूसरी इम्पॉर्टेंट टिप है कि आपको खाना समय पे खाना है। अगर आप बहुत देर तक भूखे रहते हैं उसके बाद खाना खाते हैं तो ये आपकी बिल्कुल गलत आदत है। आपको थोड़ा-थोड़ा खाना बार-बार खाना है, टाइम पर खाना है, भूखा नहीं रहना है। हमें भूख लगे या ना लगे, हमें अपना एक शेड्यूल बनाना है कि हमको इस टाइम पर ये चीज़ें खानी है। खाने को आप रिलैक्स होकर बैठ के आराम से एकदम मन लगा के चबा चबा कर आराम से खाना है। हमें बहुत जल्दी जल्दी में खाना या बहुत बड़े बड़े बाइट लेना है, सूखी सब्जी से लगा के थोड़ी सी सब्ज़ी के साथ खाना खाना वो भी गलत है। ज़्यादा सब्जियां ले, ज़्यादा रस्सेदार सब्जियां ले, रोटी की क्वांटिटी भले ही कम रखें, वो हमारी constipation को रिलीव करने में बहुत मददगार होगा। तो ये तो हमने डाइट की बात कर ली और कब कैसे खाना ये बात कर ली। उसके बाद नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है पानी।
पानी की क्वांटिटी जनरली लोग बहुत ही कम लेते हैं, जो कि बहुत गलत है। नॉर्मल कंडीशन में भी हर व्यक्ति को पानी ज़्यादा लेना चाहिए, लेकिन pregnancy में क्वांटिटी और बढ़ा देना चाहिए। मिनिमम 2 से 3 लीटर पानी या 10 से 12 ग्लास पानी मिनिमम लेना चाहिए। सुबह उठ के ही हमें 2 ग्लास गुनगुना पानी या गर्म पानी बैठ के आराम से पीना चाहिए, उससे भी constipation 50% ठीक हो जाता है। तो पानी की क्वांटिटी का इम्पोर्टेंस बहुत है। पानी हमेशा बैठ के पीना चाहिए, 10 से 12 ग्लास पानी पीना चाहिए। खाने के 1 घंटे पहले पानी पीना है, खाने के 1 घंटे बाद पीना है पानी, और हर 1 घंटे के अंतराल में पानी पीना है। सोते वक्त पानी नहीं पीना है। तीसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है दूध। दूध भी लेक्सेटिव का काम करता है। आपको रात को सोते वक्त 1 ग्लास गुनगुना दूध ज़रूर पीना है, सुबह भी दूध पीना है। pregnancy में वैसे भी दूध का बहुत महत्व है। इसके बाद हम बात करें अगर तो डाइट और पानी के बाद, दूध के बाद अगली हमारी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारा लाइफस्टाइल। लाइफस्टाइल ऐसा होना चाहिए कि हम टाइम पे जल्दी सोएं, जल्दी उठें और सुबह उठने के बाद हम थोड़ा चहलकदमी करें। चहलकदमी मतलब मॉर्निंग में हम वॉक पे जाएं, कम से कम 15 से 20 मिनट की वॉक होना चाहिए, खुली हवा में होना चाहिए ताकि हमें ऑक्सीजन मिल सके। उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है प्राणायाम और मेडिटेशन का, और थोड़ी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज। तो stretching, pranayama and meditation and walk, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे आपका ऑक्सीजन का सेचुरेशन भी बढ़ेगा और आपको constipation काफ़ी हद तक रिलीव होगा। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हमारा समय पर मोशन के लिए जाना। कई लोगों की आदत ऐसी होती है शाम को जा रहे, दोपहर में जा रहे, this is a wrong habit. Morning में हमको जब हमने पानी पिया, हमने घूमा, हमें सुबह कोशिश करना चाहिए कि हमें मोशन के लिए जाना चाहिए, या जब हमारा रिफ्लेक्स आए तब हमें जाना चाहिए, अदरवाइज़ रिफ्लेक्स जाने के बाद constipation बढ़ जाता है। एक और इम्पॉर्टेंट बात होती है, जिन पेशेंट्स को ज़्यादा constipation रहता है, बहुत सब कुछ कर लेने के बावजूद भी, मैडम मैं पानी भी पीती हूँ, मैं डाइट भी अच्छी लेती हूँ, उसके बावजूद भी मुझे constipation क्यों है? तो constipation कुछ कुछ मेडिकल कंडीशंस में भी ज़्यादा होता है, लाइक थायराइड में। तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए। वैसे तो थायराइड टेस्ट pregnancy में करवाते ही हैं, लेकिन अगर ये एबनॉर्मल है तो आपको constipation ज़्यादा हो सकता है। एक और रीज़न constipation का होता है वो है आयरन की टैबलेट्स। अब आयरन की टैबलेट्स लेना तो pregnancy में बहुत ज़रूरी है, लेकिन आयरन का प्रिपरेशन कुछ कुछ अलग सॉल्ट्स आते हैं जिससे constipation ज़्यादा होता है या जीआई अपसेट ज़्यादा होता है। तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट करिए और उन्हें बताइए कि मैं ये आयरन की टैबलेट ले रही हूँ और इसकी वजह से मुझे constipation ज़्यादा हो रहा है, तो वो चेंज कर देंगे। इसके बाद constipation को रिलीव करने के लिए हमने ये सारी चीज़ें देखी। कई पेशेंट्स करते हैं कि घर पे ही कोई पिल खा ली हमने, कोई गोली खा ली या कोई तेल पी लिया constipation रिलीव करने के लिए, तो वो बिल्कुल गलत है।
आपको उससे लूज़ मोशन हो सकते हैं और दूसरे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। इसलिए मन से आपको कोई गोली या कोई तेल constipation को रिलीव करने के लिए नहीं लेना। आप डॉक्टर को कंसल्ट करिए, वो आपको बताएंगे कि कौन सी दवाई constipation के लिए लेना है। तो constipation के लिए जो मैंने आपको टिप्स बताई हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स हैं और बहुत ही आसान है करने में। फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स के बारे में मैंने आपको बताया। ड्राई फ्रूट्स में हम देखें तो बड़ी वाली जो मुनक्का आती है, बड़ी दाख जो आती है, उससे भी constipation में काफ़ी मदद मिलती है। constipation को वो रिलीव करती है। रात में हम भिगो के 6 to 7 जो दाख होती है क्वांटिटी में, उसको गला के और मॉर्निंग में हम ले सकते हैं। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये constipation से रिलेटेड वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।